स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे इस चैप्टर का नाम पे। चैप्टर का नाम है diversities in living organism. तो ये डाइवर्सिटीज मतलब क्या होता है, सबसे पहले इस पे हम लोग विचार करेंगे। डाइवर्सिटीज मतलब होता है विविधता। जीवों में विविधता होता है। आप देखते हैं जीवों में विविधता है। Have you ever thought of the multiple of life forms that surrounded us? Each organism is the different from all others a lesser or greater extent. For instance, consider yourself and friends. ये इसका अर्थ होता है कि हमारे चारों तरफ जो जीव है, ऑर्गेनिज्म है, उसमें विविधता है। कोई बहुत बड़ा है, कोई बहुत छोटा है, कोई माइक्रोस्कोपिक है तो कोई बहुत ज़्यादा लार्ज है। तो ये विविधता है जीवों के बीच में। स्टूडेंट्स, ये लाइन है, are you both in same height. आप देखिए, आपके फ्रेंड है आजू बाजू में, आपके जो दोस्त हैं, क्या सबका हाइट एक जैसा है? Does your nose look exactly your friend nose? क्या आपके नाक आपके दोस्त के नाक के एकदम जैसा है? दोनों को नोज हूबहू मिलता है? Is your hand span the same in your friends? आप अपने हाथ के स्पैन को देखिए, आपके दोस्त के हाथ के स्पैन के बराबर है। However you were the compare yourself and your friend with monkey. आप अपने या अपने दोस्त का तुलना बंदर से कीजिए, जिससे ह्यूमन का उत्पत्ति हुआ है, बंदर से कीजिएगा, मंकी से कीजिएगा। What would we say? Obviously we and your friend have lot of common when compare yourself with monkey. आप और अपने दोस्त का कंपेयर अगर मंकी से करते हैं तो बहुत सा चीज़ आपको सेम मिलेगा। एक दूसरे से, मंकी से आपका और आपके दोस्त का बहुत से कैरेक्टरिस्टिक एक दूसरे से मिलेगा स्टूडेंट। लेकिन suppose we were add a cow to the comparison, लेकिन आपका कंपेरिजन जब काउ से किया जाता है तो उसमें भी कुछ सिमिलरिटी है, लेकिन उतना ज़्यादा सिमिलरिटी नहीं है। We would then think the monkey has a lot more than common with than the us of the cow. यानी जो ये समानता है मंकी के तुलना में आपके काउ के साथ, ये समानता कम है। स्टूडेंट्स, अब देखिए activity, activity seven point one. We have heard Of desi cows and Jersey cows. आप दोनों तरह के काउ को देखते हैं, एक जो देसी काउ है भारत की गाय हैं और दूसरा है जर्सी काउज हैं, तो ये दोनों में आपको अंतर दिखाई देगा। Does a desi cow look like a Jersey cow? क्या देसी गाय गाय जर्सी गाय के जैसा दिखती है? Do all the desi cows look alike? क्या सब देसी गायें हैं वो एक जैसे हैं? Will you able to identify Jersey cow in a crowd of the desi cow that don't look each other? आप भीड़ में भी अब देखिएगा जर्सी काउ और देसी काउ को आप दूसरे से एक दूसरे से मैच नहीं खाता है। आप एक दूसरे को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, भीड़ में भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं। What is the basic our identification? ये आप आइडेंटिफाई कीजिएगा काउज को तो उसका बेसिक आधारभूत पहचान क्या होगा। In this activity we had decide which characteristics were more important in the forming of the desired category. आप इसको कैसे इम्पोर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक को छाट करके किनारे करके आप उसको पता लगा लेते हैं। We are also deciding which characteristic could be ignored, और किस कैरेक्टरिस्टिक को आप पहचानने के लिए लाते हैं और किसको आप इग्नोर कर देते हैं। सब कैरेक्टरिस्टिक को आप नहीं आइडेंटिफाई करते हैं, कुछ को इग्नोर कर देते हैं। Now think all the different forms of life occurs on earth, यानी आप सोच सकते हैं कि अलग-अलग तरह के रूप धरती पे हैं, अर्थ पे हैं, life occurs on earth. On hand another hand आप देखिए, दूसरे तरफ देखिए, we have the microscopic bacteria. अभी हम लोगों ने क्या देखा, अपने आप को अपने दोस्तों का कंपेयर मंकी से, जर्सी गाय और देसी गाय का कंपेयर किया। अब ज़रा सोचिए कि बैक्टीरिया है, बैक्टीरिया क्या है, माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म है। It means कि इसको बिना माइक्रोस्कोप को कि हम नहीं देख सकते हैं। तो माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म है और उसका जो साइज है माइक्रोमीटर में स्टूडेंट्स, ये लाइन आपको याद रखना होगा कि बैक्टीरिया है, माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म है और इसका जो साइज है वो माइक्रोमीटर में है। दूसरी तरफ देखिए ब्लू व्हेल है और रेड वुड ट्री है। जैसे ब्लू व्हेल है ये बहुत बड़ी मछली है और रेड वुड ट्री है बहुत बड़ा ट्री है कैलिफोर्निया का, लगभग इसकी, इसका साइज जो होता है ब्लू व्हेल का वो तीस मीटर का है। और ये ट्री है रेड वुड ट्री कैलिफोर्निया का, इसका हाइट लगभग हंड्रेड मीटर तक है। तो और कुछ पाइन ट्रीज हैं, स्टूडेंट्स, तो ये थाउजेंड्स ऑफ ईयर है, अलाइव रहे हैं, वाइल द इंसेक्ट है, मॉस्किटोज है, ये कुछ दिन में मर जाते हैं। देखिए कितना ज़्यादा डाइवर्सिटी है, कितना ज़्यादा विविधता है जीवों में, ऑर्गेनिज्म में। जैसे ब्लू व्हेल है, तीस तीस मीटर का है, रेडवुड ट्री है जिसका हाइट सौ मीटर के लगभग है, और कुछ ऑर्गेनिज्म है जो कुछ ही हफ्तों में, कुछ ही दिनों में मर जाते हैं, जबकि कुछ ऑर्गेनिज्म हैं सा-, हज़ारों साल जीते हैं। को देखिए जैसे इंसेक्ट है, मॉस्किटो है, कुछ ही दिन में मर जाता है, कुछ ही फ्यू डेज में। Life also range from the colourless और even the transparent और ब्राइटली कलर बर्ड एंड फ्लावर। हर एक तरह का जीवों को आप ट्रांसपेरेंट को देखते हैं, ब्राइटली कलर देखते हैं, डीप कलर फ्लावर देखते हैं, यानी बहुत तरह की विविधता आप देखते हैं। A variety of life as such the evolve the earth over million years. और ये वेराइटीज़ क्या है, अर्थ के मिलियन ईयर होने का नतीजा है कि इतना ज़्यादा वेराइटी है। इन्वॉल्व है अर्थ में मिलियंस ऑफ ईयर अर्थ का हो गया। However we don't have more than the teeny fraction of this time to try the understand of this living organism. यानी इस ऑर्गेनिज्म, सारे ऑर्गेनिज्म जो हैं, इतना ज़्यादा ऑर्गेनिज्म है, इसको समझने के लिए बहुत तरह की चीज़ों का आपको, अ, सहारा लेना पड़ता है और तब उनके बीच का जो डिफरेंसेस है वो पता चलता है। We look the similarities among the organism which will be the us put in the different classes, then the study different classes group और होल। यानी स्टडी को समझने के लिए हम क्या करते हैं, और जिस क्लासरूम में उसको भी क्लासिफाइड करके हम इस बात को समझ सकते हैं students. In order to make the relevant group to study the variety of life form need decide to characteristic decide more fundamental differences among organism. यानी ऑर्गेनिज्म के बीच का जो हम डिफरेंसेस है उसको कई तरीके से हम, अ, अध्ययन कर सकते हैं। लेकिन एक चीज़ याद रखना होगा स्टूडेंट कि कोई भी, अ, अध्ययन होता है, कोई भी क्लासिफिकेशन होता है तो एक बेस मान का होता है। जब बेस मानते हैं तभी उसको हम क्या करते हैं, ग्रुप करते हैं, अलग-अलग करते हैं। तो this would create the main board, this would create the main broad groups organism within this group. यानी ग्रुप बना के हम उसका अध्ययन करते हैं। A small sub group will be decide the less important characteristic. यानी ये जो ऑर्गेनिज्म का कैरेक्टरिस्टिक हम लोग देखते हैं तो कई बेस बना करके देखते हैं। स्टूडेंट्स, अब ये क्वेश्चन है, why do we classify organism, यानी ऑर्गेनिज्म को क्यों क्लासीफाई करते हैं, यानी इसका आंसर आप खुद से कीजिए, और नहीं तो आपको ये समझ लीजिए कि क्लासिफिकेशन क्यों ज़रूरी है। आगे हम लोग पढ़ेंगे क्लासिफिकेशन क्यों ज़रूरी है, क्योंकि स्टडी को इजी बनाना होता है। इसलिए किसी भी स्टडी को इजी बनाने के लिए, किसी भी चीज़ के स्टडी को इजी बनाने के लिए हम क्या करते हैं, उसको क्लासिफाइड कर देते हैं। दूसरा है give three example of range of the variation और that you seen in the life form around you. आप अपने चारों तरफ देखो देखते हैं, अ, क्या वेरिएशन, अंतर जो देखते हैं वो आपके सामने है। ये क्वेश्चन कैसे खुद से करें और नहीं तो फिर कराया जाएगा इसका। देखिए what is the basis of classification, यानी किसी भी चीज़ को अध्ययन के लिए हम क्या करते हैं, क्लासिफिकेशन करते हैं। क्लासिफिकेशन करने से क्या हो जाता है, इजी आसान हो जाता है, इजी हो जाता है स्टडी करना। Attempts at classifying living things into groups have been made since time immemorial. Immemorial Greek thinker Aristo classified the animal according whether they live on. यानी किसी भी चीज़ का, किसी भी ऑर्गेनिज्म का अध्ययन अगर करना है तो क्लासिफिकेशन करना ज़रूरी होता है। क्यों? क्योंकि क्लासिफिकेशन से हम स्टडी को आसान बना देते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, अब अगले, अ, वीडियोस में, यानी इसको कई पार्ट में बांटा जाएगा, एक ही पार्ट पढ़ते पढ़ते आप बोर हो जाइएगा, इसलिए इसको कई पार्ट में बांट दिया गया है। अगला एपिसोड में अगला पेज।